Sol gel method ये एक वेट केमिकल टेक्निक वाला मेथड है, यानी कि इस टेक्निक में क्या होता है कि सॉल्यूशन को हम लोग जेल में बदलते हैं। कैसे, आइए उसके बारे में जानते हैं। Sol gel method is a method of synthesis, यानी कि एक सिंथेसिस करने का ये एक मेथड है। ठीक है, इसको वाइडली यूज किया जाता है नैनो स्ट्रक्चर्ड सिरामिक मटेरियल बनाने में। नैनो स्ट्रक्चर मीन्स छोटा, बहुत छोटा, मिट्टी के कणों से भी छोटा मटेरियल बनाने के लिए इसको यूज किया जाता है। And thin films. Sol gel process जो होता है वो सॉल्यूशन को एक नैनो स्ट्रक्चर्ड सॉलिड में बदल देता है थ्रू पॉलीमराइजेशन रिएक्शन के द्वारा, जिसमें कैटलिस्ट का काम कौन करता है, वाटर करता है। यानी कि sol-gel method को अगर हम लोग सिंपली अगर बताएं तो ये एक लिक्विड स्टेट का एक जेल स्टेट में चिलेशन का प्रोसेस है। चिलेशन मीन्स जमाने का प्रोसेस है, यानी कि हम सॉल्यूशन को एक जेल के रूप में बदल रहे हैं एक रिएक्शन के द्वारा, जिसका नाम है पॉलीकंडेंसेशन रिएक्शन। ओके, तो यहाँ जैसे कि आप देख पा रहे हैं लिखा हुआ है कि it is a wet chemical technique widely used for the fabrication of nano structured ceramic material and thin films. Sol-gel process involves the conversion of precursor solution, usually metal salt or metal alkoxide, into a nano-structured inorganic solid through inorganic polymerization reaction catalyzed by water. ठीक है, इन अदर वर्ड्स, दूसरे शब्दों में हम लोग कहें तो हम लोग ये बोलेंगे कि the sol-gel process gelation that is change from a liquid state to a gel state through polycondensation reaction. ठीक है, अच्छा अब देखते हैं सॉल्यूशन होता क्या है। सॉल्यूशन जो होता है ये एक स्टेबल डिस्पर्सन होता है कोलॉइडल पार्टिकल्स का, यानी कि सॉल्यूशन में जो पार्टिकल्स होते हैं वो स्टेबल रूप में फैले हुए रहते हैं, मीन्स संतुलित रूप में फैले हुए रहेंगे, या जिनको हम लोग पॉलीमर कहते हैं न सॉल्वेंट। क्यों? क्योंकि ये अपने आप में ही घुलाने की क्षमता रखते हैं। ठीक है, A solution is a stable dispersion of colloidal particles or polymers in a solvent.
पार्टिकल क्या होते हैं, या तो वो एमॉर्फस होंगे यानी कि आकारहीन होंगे, या तो पारदर्शी होंगे यानी कि क्रिस्टलाइन होंगे, और उनका साइज होता है कुछ नैनोमीटर साइज का होता है, यानी कि बहुत ही ज्यादा छोटा। A gel consist of 3D continuous network. जो जेल बना हुआ होता है वो एक 3 डायमेंशनल का कंटिन्यूअस नेटवर्क होता है। किसका? सोल पार्टिकल्स का। मतलब कि सोल पार्टिकल्स इसमें एक चैन की तरह लगे हुए रहते हैं लगातार, जो कि क्या करते हैं, लिक्विड फेज को घेर लेते हैं। इससे होता क्या है कि सारे पार्टिकल्स एक जगह आकर के जमा हो जाते हैं, जिससे कि जेल बनता है। इन जनरल में अगर हम लोग बोलें कि मेटल एल्कोक्साइड जो है इसको हम लोग प्रिकर्सर के तौर पे यूज करते हैं, पूर्ववर्ती के तौर पे। क्यों? क्योंकि ये आसानी से पानी के साथ रिएक्ट कर लेता है। The reactions involved in the sol gel process are generally अगर बोलें तो बोल सकते हैं कि मेटल और एल्कोक्साइड, इसको M-OR से हम लोग रिप्रेजेंट करते हैं, इसी को ही एक प्रिकर्सर के तौर पे यूज किया था। प्रिकर्सर का काम क्या है कि सारे पार्टिकल्स को एक जगह ला करके कंडेंस करना। ठीक। The reactions involved in the sol gel process are, अब जो रिएक्शन इन्वॉल्व करते हैं sol-gel process में उसको हम लोग क्या बोलते हैं, दो तरीके से। पहला होता है हाइड्रोलाइसिस और दूसरा होता है कंडेंसेशन। तो हम लोग पहला रिएक्शन देखते हैं हाइड्रोलाइसिस का। इसमें क्या होता है कि M double bond OR लिया जाता है, जिसको कि एल्कोक्साइड बोलते हैं, मेटल एल्कोक्साइड, प्लस पानी हम लोग ले रहे हैं एज अ कैटलिस्ट। ये दोनों आपस में रिएक्ट करके बनाएंगे metal hydroxide M-OH plus R-OH। यहाँ पर M के तौर पर आप मेटल तौर पर silicon, Si, Ti, Zr, aluminium, CCM and और एल्कोक्सी ग्रुप में आप इसको ले सकते हैं। ठीक है, इन सभी को क्या कहा जाता है, एल्कोक्सी ग्रुप कहा जाता है। अब देखते हैं कंडेंसेशन क्या होता है। दो टाइप के रिएक्शन हम लोग पढ़ रहे हैं इसमें, एक पहला होता है हाइड्रोलाइसिस, दूसरा होता है कंडेंसेशन। ठीक है, अब देखते हैं कंडेंसेशन होता क्या है। तो M-OR, पहले वाले में हाइड्रोलाइसिस में क्या था, डबल बॉन्ड था, इसमें है single bond plus HO double bond M से मिल करके बनता है M-O-M plus R-OH। Condensation of MOM results into a polymer network in all the possible directions। ठीक है, अब देखिए इसका प्रोसेस क्या है बनाने का। इसमें हम लोग 4 स्टेप को फॉलो करके sol-gel method बनाते हैं। पहला है स्टेप 1 कि पहले तो आप सॉल्यूशन बनाइए। वो सॉल्यूशन कैसा होना चाहिए? Homogeneous solution. तो प्रिपरेशन ऑफ होमोजीनियस सॉल्यूशन कैसे बनता है? तो either by dissolution of metal salt in water, या तो मेटल का हम लोग विघटन कर देंगे मेटल सॉल्ट का कि वो पानी में घुल जाए, या तो मेटल एल्कोक्साइड को इनऑर्गेनिक सॉल्वेंट में ले जाएंगे जो कि वाटर में मिल जाएगा, यानी कि घुलनशील हो जाएगा। ठीक है, तो स्टेप 1 ये हुआ कि हम लोग होमोजीनियस सॉल्यूशन बना रहे हैं। कैसे? Either by dissolution of metal salt in water और metal alkoxide in organic solvent. Organic solvent क्या है? यूजुअली अल्कोहल हम लोग लेते हैं, जो कि क्या होता है, पानी में घुलनशील होता है। ठीक है, दूसरा स्टेप क्या है कि preparation of solution formation by hydrolysis, solution formation by hydrolysis. ठीक है, it involves the conversion of homogeneous solution. अब चूंकि हम लोग होमोजीनियस सॉल्यूशन स्टेप 1 में बना चुके हैं, तो स्टेप 2 में हम लोग क्या करेंगे कि इस होमोजीनियस सॉल्यूशन से हम लोग सोल बनाएंगे। ठीक है, सोल क्या होता है? एक स्टेबल डिस्पर्सन होता है कोलोइडल पार्टिकल्स का ऑफ प्रिकर्सर्स जिसमें रहता है इन अ सॉल्वेंट, इसको कहते हैं हम लोग सोल। ठीक है, तो क्या हम लोग बना रहे हैं कि conversion of homogeneous solution into a sol due to hydrolysis reaction, यानी कि हाइड्रोलाइसिस रिएक्शन के द्वारा। ठीक है, अब देखिए ड्यूरिंग हाइड्रोलाइसिस, हाइड्रोलाइसिस के दौरान क्या होता है कि जो एल्कोक्साइड ग्रुप था, जिसको बोलते हैं OR, ठीक है, ये रिप्लेस हो गया किससे? जो ऑक्सीजन का जो एटम था, हम लोग जो यहां अगर देखें, देखिए ये रिएक्शन जो देख रहे हैं, इसमें हम लोग क्या बोल रहे हैं कि हाइड्रोलाइसिस के दौरान क्या हो रहा है कि जो एल्कोक्साइड ग्रुप है, ठीक है, OR, ये रिप्लेस हो जा रहा है nucleophilic attack of oxygen atom of a water molecule, यानी कि वाटर के मॉलिक्यूल का जो ऑक्सीजन एटम है, इससे ये क्या कर रहा है, इस पे अटैक कर रहा है। तो इससे क्या हो रहा है कि एल्कोक्साइड ग्रुप जो है वो रिप्लेस हो जा रहा है, और रिप्लेस होकर के क्या बन रहा है, अल्कोहल बना रहा है और मेटल हाइड्रोक्साइड बना रहा है। ये मेटल हाइड्रोक्साइड बना रहा है और अल्कोहल का ग्रुप बना रहा है। ठीक है, अच्छा, हाइड्रोलाइसिस का मतलब आप लोग समझ चुके हैं। हाइड्रोक्साइड का मतलब क्या होता है? तो एक ऐसा कंपाउंड जिसमें कि पानी होता है, एक ऐसा कंपाउंड जो कि पानी से मिल करके बने, उसको कहते हैं हम लोग हाइड्रोक्साइड। ठीक है, अब देखते हैं अगला स्टेप, स्टेप 3। ठीक है, पहला दो स्टेप में हम लोग क्या क्या जाने, पहला स्टेप में जाने हम लोग होमोजेनियस सॉल्यूशन बनाने में, दूसरा स्टेप हम लोग उससे सॉल्यूशन से सोल बनाए, तीसरा स्टेप हम लोग क्या बनाएंगे, जेल बनाएंगे। Gel formation by condensation, condensation के द्वारा हम लोग क्या बनाएंगे, जेल बनाएंगे। ठीक है, the colloidal solution is kept for ageing, यानी कोलॉइडल सॉल्यूशन कहाँ रखेंगे हम लोग, एजिंग करने के लिए रखेंगे ताकि वो परिपक्व हो जाए। ड्यूरिंग एजिंग कंडेंसेशन रिएक्शन जो होगा दो मेटल हाइड्रोक्सिल स्पीसीज के बीच का, वो लीड करेगा MOM bond में, यानी कि कंडेंसेशन रिएक्शन क्या होता है कि MOM bond बनता है with the release of H2O/R-OH, जो कि ऊपर बताए हैं। देखिए कि कंडेंसेशन ऑफ M-OR से जब रिएक्ट करेगा तो कितना बनेगा, H plus O HO double bond M MOM plus R-OH बनाता है। ठीक है, इसी को हम लोग यहाँ बना रहे हैं जेल फॉर्मेशन बाय कंडेंसेशन। तो the colloidal solution is kept for ageing, during ageing condensation reaction जो है दो मेटल हाइड्रोक्सिल स्पीसीज के बीच में, ये लीड करके MOM bond बनाता है with the release of H2O। ठीक है, और ये जो कंडेंसेशन प्रोसेस है ये लगातार चलते रहेगा और फाइनली रिजल्ट क्या करेगा कि ये एक जेल में इंटरकनेक्ट हो जाएगा आपस में और एक रिजिड और पोरस इनऑर्गेनिक नेटवर्क बनाएगा। ठीक है, यानी कि पोरस इनऑर्गेनिक नेटवर्क मिलकर के ये पूरा जाल सा बना देगा, covered completely with liquid phase, जो कि कवर होगा, यानी कि जेल क्या होगा, बीच में होगा और साइड से पूरा कवर होगा लिक्विड का। इसी ट्रांसफॉर्मेशन को हम लोग क्या कहते हैं, सोल जेल ट्रांजिशन। ठीक है, this transformation is known as sol gel transition. ठीक है, क्लियर। अब आगे देखते हैं स्टेप 4, यह है हमारा चौथा और आखिरी step, drying of a gel. क्योंकि अभी तक हम लोग थर्ड स्टेप में जाने कि जेल तो बन गया था लेकिन उसके साइड से पूरा कवर था वाटर से, तो अब हमें उस वाटर को हटाना पड़ेगा। कैसे हटाएंगे देखिए, अब उसी के बारे में स्टेप 4 बता रहा है कि it involves the removal of liquid phase from gel network. There are different ways of drying gel. यानी कि हम लोगों ने ये बात बताई कि जो लिक्विड फेज है जेल नेटवर्क से, उसको हटाने के लिए बहुत सारा तरीका है जिससे कि जेल को ड्राई किया जा सके, यानी कि पानी से मुक्त किया जा सके। If the gel medium is dried by removing the liquid solvent under hypercritical condition without destroying the gel network, aerogel is produced. यानी कि अगर जेल मीडियम को ड्राई किया जाए पूरे के पूरे लिक्विड सॉल्वेंट को हटा करके एक हाइपर क्रिटिकल कंडीशन बिना जेल नेटवर्क को डिस्ट्रॉय किए तो एरोजेल बनता है। एरोजेल क्या होता है? ये एक बेहद कम घनत्व का ठोस सामग्री होता है एरोजेल, ठीक है, जिसमें पानी का अंश एकदम नहीं होता, ठीक है। दूसरा तरीका क्या है कि अगर हम लोग सॉल्वेंट को डिहाइड्रेट कर दें अंडर एम्बिएंट कंडीशंस, यानी कि अगर हम लोग R-OH group को ही अगर हम लोग हटा दें, ठीक है, तो जेरो जेल बनेगा, जेरो जेल बनेगा। यानी कि अगर हम लोग सॉल्वेंट को डिहाइड्रेट कर रहे हैं तो R-OH group जो है वो हट जा रहा है और जेरो जेल बन रहा है, ठीक है। तीसरा step, if the gel network is sintered. Sintered का कहने का मतलब क्या होता है कि अगर हम लोग मास को बनाएं हीट और प्रेशर दे करके, ठीक है, एट हाई टेम्परेचर 800 डिग्री सी पे, अगर हम लोग 800 डिग्री सी पर ले जाएं इस जेल वाले पूरे नेटवर्क को, तो क्या होगा कि जेल जो होगा वो डिकम्पोज हो जाएगा और वो कंप्लीट कोलैप्स होकर के पाउडर बन जाएगा। यानी कि जो लिक्विड था, लिक्विड का जो बाउंड्री था वो तो हटेगा ही, साथ में जेल भी ड्राई हो जाएगा, ठीक है। तो ये तीन तरीका होता है जेल को ड्राई करने का। पहला तरीका होता है कि जेल मीडियम को आप ड्राई कीजिए लिक्विड सॉल्वेंट को हटा करके, ठीक है। तो लेकिन इसमें कंडीशन ये दिया जाता है कि हम जेल नेटवर्क को डिस्ट्रॉय नहीं कर रहे हैं, तो एरोजेल बन रहा है। दूसरा ये है कि अगर हम लोग डिहाइड्रेट कर देंगे, यानी कि ROH group को अगर हम लोग हटा देंगे तो जेरो जेल बनेगा। तीसरा बोलें कि अगर हम लोग उसको सिंटर्ड कर दें जेल नेटवर्क को 800 डिग्री सी टेम्पर पे, तो क्या होगा कि जेल भी कंप्लीट क्या होगा, कोलैप्स हो जाएगा और फाइनली क्या बनेगा, पाउडर बनेगा, ठीक है। ये था चार स्टेप। अब हम लोग देखते हैं एडवांटेज के बारे में कि एडवांटेज क्या है इसका। तो बोले कि sol-gel process जो है इसमें बहुत सारा एडवांटेज होता है दूसरे मेथड्स की तुलना में। जैसे कि sol-gel process जो होता है वो आपका मटेरियल को मेंटेन करने में रखता है with the wide range of oxygen and other metallic composition. यानी कि sol-gel process में आपको मेटल का जो कंपोजिशन था वो तो मिलेगा ही, साथ में ऑक्सीजन भी मिलेगा जो कि दूसरे किसी और प्रोसेस में नहीं मिलता है, ठीक है। It also provides a weight based method ये ऑल्सो क्या करता है, ये एक वेट बेस्ड मेथड है, यानी कि ये ड्राई बेस्ड मेथड नहीं है, ये एक ऐसा मेथड है जिसमें कि आप केमिकल को वेट के रूप में देख सकते हैं, यानी कि गीला रूप में देख सकते हैं। To dope nano materials for improved performance, यानी कि इसको नैनो मटेरियल में किया मिलाया जाता है ताकि परफॉर्मेंस इंप्रूव्ड हो सके। सोलजेल सिस्टम जो है उसको हम लोग कंट्रोल कर सकते हैं to obtain desired particle size, shape, size distribution, ठीक है। सोलजेल सिस्टम जो है उसको हम लोग कंट्रोल किया जाता है, क्यों? क्योंकि अगर हम लोग पार्टिकल का शेप साइज अगर देना है तो हम लोग इसको कंट्रोल भी कर सकते हैं, ठीक है। तो ये हो गया एडवांटेज पहला कि इसमें ऑक्सीजन का रेंज वाइड रहता है और दूसरा मेटालिक कंपोजिशन, ठीक है। उसके बाद हम लोग देखें कि ये एक वेट बेस्ड मेथड है और इसको नैनो मटेरियल में मिलाया जाता है ताकि परफॉर्मेंस इंप्रूव हो सके, ठीक है। और सोलजेल सिस्टम को हम लोग कंट्रोल भी कर सकते हैं ताकि पार्टिकल का साइज शेप जो है वो बना रह सके, ठीक है। तो sol-gel method यही था। अब इसका एक बार डायग्राम देख लेते हैं। ये डायग्राम कुछ ऐसा दिखता है कि सबसे पहले प्रिकर्सर सॉल्यूशन के तौर पे हम लोग जिसको लिए थे उसका नाम क्या था, मेटल एल्कोक्साइड। ये मेटल एल्कोक्साइड को हम लोग डिसॉल्व कर रहे हैं तो उससे क्या बन रहा है, सोल बन रहा है। फिर इसको डिहाइड्रेट रिएक्शन करेंगे तो फिर उससे जेल बन जाएगा। फिर रैपिड ड्राइंग करेंगे तो क्या बनता था, एरोजेल बनता था, ठीक है। फिर सफेक्टेंट ऑर्गेनिक सस्पेंशन अगर कर देंगे तो जेरो जेल बन जाएगा, यानी कि डिहाइड्रेट कर रहे हैं, जेरो जेल बन रहा है, जो कि डेंस सिरामिक होता है, डेंस सिरामिक, ठीक है। फिर स्पिनिंग डिपिंग, ठीक है, स्पिनिंग करेंगे इसको तो क्या बनेगा, थिन फिल्म का कोटिंग बनेगा। अगर इसको सिर्फ स्पिन कर रहे हैं सोल को। डिपिंग करेंगे तो क्या बनेगा, पाउडर बन जाएगा। क्यों? क्योंकि हाई टेम्परेचर में डेसिफिकेशन हो जा रहा है तो पूरा पूरा कोलैप्स हो गया, ठीक है। यही है systematic representation of sol gel process of synthesis of nanomaterial.